नमुश्कार मोप्रिया बिहारी नियूस में आपका स्वागत है खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर बिहार में निकाली गई बंपर बहाली आज से बदल जाएंगे बैंकिंग के ये नियम बिहार के ज़ारखंड से सटे इलाकों में भारी बारिश के आसार नए बस अड़े पर पहुचने में यात्रियों को हो रही है परिशानी बिहार के किसानों को फसलों के नुकसान के लिए मुआफ़ा देगी सरकार अब चले बढ़ते हैं बिहार की शाम तक की बड़ी खबरों की और विस्तार से बिहार में निकाली गई बंपर बहाली बिहार में ग्रामीन कारे विभाग ने बंपर बहाली निकाली है जानकारों की माने तो विभाग के अधीन 1070 सेक्षन है हर सेक्षन में एक जूनियर इंजीनियर एक सर्वेयर जो ITI उत्तिर्ण हो एक वर्क सरकार लोर डिविजिन क्लर्क और इसके साथ ही एक कारेकाल अनुसेवक की बहाली होगी इस बावत क्यावनिट से मंजूरी लेने के बाद बहाले की अधीयाशना सम्मंधित आयो को भेज़ दी जाएगी आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि वर्तमान समय में विहार में 5350 कर्मियों की जरूरत बताई गई है इन पदों पर मात्र 1070 पदिक ही स्रिजुत है उसको देखते वे विभाग ने 4285 पद स्रिजुत करने का फैस्टा लिया है रेरा ने सभी बिल्डर्स को दो टूक नसिहत देते वे प्रोजेक्ट को समय पर पुरा करने की नसिहत दी है प्रोजेक्ट पुरा नहीं करने वाले बिल्डरों से extension की मانग की जाएगी जिसके कारण उन्हें एक्स्ट्रा चार्ज देना होगा इसके साथ ही रेरा में जमा extension fees की दोगु निराश्री deposit करनी होगी हाला कि अब तक जो नियम लागू थी उसको अगर हम देखे तो समय सीमा में एक साल अधिक extension पर registration fees की आधिरकम जमा करानी पड़ दी थी लेकिन अब य बांकिंग के ये नियम आज से नए महीने की शिर्वात हो गई है वही नए महीने के शिर्वात के साथ ही कई नए नियम भी आज से लाग होने वाल है जुसके तहर्ट डीमाट या ट्रेडिंग अकाउंट वाले निवेशकों ने अगर श्रनिवार को KYC पुरा नहीं किया है उनके अकाउंट को एक अगस से निश्क्रिय हो जाएंगे आज से सैर्वरी पेंशन और EMI का भुकतान 24 दिन और 24 घंटे यानि के छुट्टी के दिन भी हो सकेगा बाते रजव बांक में दूसरे बांक के एटियम से कैश निकालने पर लगने वाली इंटरचेंज फीस 15 से बढ़ाकर 17 फीस दी करने का एलान किया है उनके मताबिक गैर वितिये ट्रांसक्शन के लिए इंटरचेंज फीस 5 से करीब 6 रुपे बढ़ गई है करीब 9 साल बाद यह फीस बढ़ी है जो की आज से लाग हो गई है एक अगस से इंडिया पोस्ट पेमिंट बांक रहकों से डोर स्टेब बांकिंग के लिए चार्च रेक आचरिंदा प्रोड़क्ट और सर्विसेज के लिए हर रिक्वेस्ट पर 20 रुपे और अतरिक्त जीयस्टी देना होगा राश्ट्री अध्यक्ष की कुरसी संभालते ही ललन सिंग ने दिया बयान जदियों के राश्ट्री अध्यक्ष बनाए जाने के बाद ललन सिंग ने बीते दिन अपना बयान जारी किया है जिसके तहट ETV भारत से बाच्षीत के दौरान उन्होंने कहा कि पार्टी में किसी की भी अंदेखी नहीं की जाएगी सब को साथ लेकर चलने की हमारी कोशिश है सभी निरने लोगों के सलाह मश्वरा से ही लिये जाएगे और संगठन को एक जुट रखने की पूरी-पूरी कोशिश की जाएगी इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि मुख्यमंत्री नितिश कुमार के कारेों को गाउं-गाउं और दूसरे प्रदेश तक पहुचाय जाएगा पार्टी में किसी की उपेक्षा नहीं की जाएगी आरसीपी सिंग ने ये भी बताया कि रास्ट्री अधिक्ष पार्टी को मजबूत बनाने के लिए काम करता है संगठन महासचिव रहते वे संगठन को धारदार बनाए गया है उसको आगे बढ़ाने का काम करूँगा समाज की हर्तपके को पार्टी के साथ जोड़ करने आई के साथ विकास करने का मुख्यमंत्री नितिश कुमार का जो नारा है उसे बुलंदियों तक ले जाने का काम करना है इसी महीने बिहार में पंचाय चुनाफ का होगा एलान बिहार में पंचाय चुनाफ को लेकर राज़निर्वाचन आयोग लगातार तैयारियों में जिटा हुआ है आलम ये है कि चुनाफ आयोग ने अब तक तारीख के अलावा पंचाय चुनाफ को लेकर लगभग सभी घोशनाई कर दी है इसी बीच चुनाव को लेकर मिली जुहानकारी के अनुसार अगस्त महीने में बिहार के अंदर पंच्याट चुनाव की घोश रहोने की प्रबल संभाव ना देखी जा रही है आपकी जुहानकारी के लिए आपको बता दे कि राज़निर्वाचन आयोग की यही कोशिश है कि बिहार में पंच्याट चुनाव का आयोजन संभावित तीसरी लहर की आश्रंका के बीच हालात बिगरने से पहले पूरे करवा लिये जाए यही कारण है कि राज़निर्वाचन आयोग ने अब तक EVM से लेकर हर एक मुद्दे को सुलजाने की पूरी पूरी कोशिश की है इतना ही नहीं बीते दिन राज़निर्वाचन आयोग ने सभी जिलों के डीम के साथ वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये चिनावी तयारियो कि समीक्षा भी की इस दौरान अलग-अलग राज़ो से लाएगे EVM में बारकोड लगाने और उसे स्क्यान और स्टॉक एंट्री करने का निर्देश सभी डिया गया है बिहार के जारखंट से सटे इलाके में भारी बारिश के आसार बिहार के मौसम में इन दिनों काफी बदलाब देखने को मिल रहा है राजु के दक्षन पश्ण भाग में निम्न दबाव का छेतर विक्सित होने के कारण अधिकतर हिस्सों में बादल चाहे रहने के साथ ही मौसम भी सुहाना बन गया है शनिवार को राजधानी समेत कई इलाके में हलकी बारिश देखने को मिली पटना समेत राजु के दक्षन भीहार के कई स्थानों पर हवा की रफतार 20-30 किलोमीटर प्रती घंटे के बीच रही मौसम भाग की माने तो अगले 24 घंटे के दौरान इसी तरह कि स्थिती राजु में बने रहने की संभावना है मौसम भीज्यानिकों का ये भी कहना है कि राजु के पस्चुमी भाग में हलकी बारिश तो वहीं दक्षन भाग में एक या दो स्थान पर भारी बारिश की आश्रंका जुताई गई है इसके साथ ही मौसम भाग ने दक्षन भीहार में येलो अलर्ट ज़ारी कर दिया है देने का फैसला लिया है परिवहन भाग की माने तो दुरघटना में खायल को अगर कोई भी आमिलेस चाल अस्पताल पहुचाएगा तो उन्हें सरकार की तरफ से दुरघटना सलसे लेकर अस्पताल पहुचाने का किराय दिया जाएगा आपकी ज़ानकारी के लिए आपको बता दे कि बिहार में सरक दुरघटना के कारण बहरतर प्रतोषत लोगों की जान चरी जाती है जो अन्य राज्यों की तुलना में बेहत ज्यादा है करना पड़ रहा है आलम यह है कि आटो वाले यात्री से मनमाने किराया वसूल रहे हैं जिन यात्रीयों के पास अधिक सामान है उन्हें मजबुरी में रिजर्फ कर आटो आई-एस-बी-टी तक जाना पड़ रहा है इसके साथ ही शेहर के विभन हैसों में आई-एस-बी- पड़ा हाला कि ISBT पर दूसरी बड़ी समस्या पानी और शौचाले की है उन लोगों की माने तो आधी अधूरी तयारी के साथ ही शिफ्टिंग का काम कर दिया गया है जिसे यात्री को काफी ज़ादा परिशानी का सामना करना पड़ रहा है बिहार में चुकित्सा के शेत्र ने हासिल के दोकी इर्थिमार महानगरों में होने वाली रोबोटिक सर्जूरी का नाम ही अब तक हमने और आपने सुना होगा लेकिन अब यह रोबोटिक सर्जुरी बिहार में भी देखने को मिली है जिसको की संभव किया है पटना एम्स ने यहां रोबोट से 65 वर्श्य महिला के ब्रेन ट्यूमर का सफल ऑपरेशन किया गया राजमे सरकारी एस्पताल में यह पहली रोबोट सर्जुरी है हाला कि अभी इसका डेमो किया गया है वहीं दूसरी दरफ आईजी आएमस में कूसा ने गॉल ब्लादर के कैंसर की सर्जुरी हुई है इंदरागांधी इंस्टिटूट औफ मेडिकल साइंस के ग्यास्ट्रो सर्जुरी विभाग में चॉलस वर्षय महिला का सफलता पूरवक पित्त की थैली का कैंसर का दूरबीन विधी से किया गया है इन दोनों के रितिमान के साथ बिहार में आने वाले समय में चुकित्सा के छेत्र में बने बदलाब होने की उमीद भी अब बढ़ने लगी है हावरा स्टेशन पर पांच जोड़ी ट्रेने हुई रद यात्रगं कृपया धियांदे हावरा स्टेशन और आसपास के इलाकों में जलजमाव के स्थती को देखते वे पांच जोड़ी ट्रेनों को रद कर दिया गया है या खुलने पहुचने वाली पांच जोड़ी स्पेशल ट्रेनों के परिचालन को रद कर दिया है जिसकी जानकारी पुर्वमध रेलवे के मुखी जन संपर का धिकारी राजेश कुमार ने दिया है कि बारिश की वज़े से जल भराब से ट्रेनों के परिचालन में मुश्किल हो रही है इस वज़े से आज भी ट्रेनों का परिचालन नरस्त किया गया है बिहार के किसानों को फसलों के नुकसान के लिए मुआवजा देगी सरकार राज में बाढ़ हादी प्राकरतिक आपदा को देखते वे फसल सहायता योजड़ा में आवेदन की तारीख 30 जुलाई तक थी, मगर 30 जुलाई तक बिहार में कुल मिलाकर 18576 आवेदक आये हैं सहकादता विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार जो किसान फसल सहायता योजड़ा के बारे में कोई जानकारी लेना चाहते हैं और विभाग के टोल फ्री नमबर 1800345290 और 06122200603 पर जानकारी ले सकते हैं वहीं सरकाल की यहीं मन्शा है कि जिस भी किसान की 20% फसल को छती होगी तो उस किसान को 3500 रुपे प्रती हेक्टेर की दर से फसल सहायता योजड़ा का लाग दिया जाए जबकि 20% ज़्यादा फसल को छती होने पर सम्मन्दित किसान को 10,000 प्रती हेक्टेर की दर से छती का मुआवज़ा दिया जाए हाला कि रयत किसान द्वारा ओनलाइन आवेदन और बंधन के लिए आधार संख्याधार रेजिस्टर्ड मुबाइल नंबर आधार संबध बैंक खाता भू स्वामित प्रमान पत्र या राजस्वरसीद स्वगोश्णा पत्र और आवेदक का फोटो जरूरी है ललन बाबू के राष्ट्री अध्यक्ष बनने के बाद नितीश कुमार ने दिया बयान बीते दिन जदियों के राष्ट्री अध्यक्ष की कमान ललन सिंग को सौब दी गई है वह उनके राष्ट्री अध्यक्ष बनते ही मुख्य मंत्री नितेश कुमार ने अपनी प्रतिक्रिया दी है जिसके तहत उन्होंने कहा कि लेलन सिंग को पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष बनाए जाने का फैसला सर्वसम्मती से लिया गया है विधान सभा चरणाफ के बाद मैंने राष्ट्री अध्यक्ष की कुरसी छोड़ दी थी और रसीपी सिंग को जिमदारी दी थी लेकिन अब रसीपी सिंग जो की केंदर की जिमदारी संभाल रहे है तो अब ऐसे में रास्ट्री अध्यक्ष की जिम्मदारी किसी और के हाथ में ही जानी थी रसीपी सिंग ने खुद ही ललन बाबू को रास्ट्री अध्यक्ष बनाने का प्रस्ताव कारेकार्णी में रखा रसीपी सिंग की पहल पर ललन सिंग पार्टी के रास्ट्रिय अध्यक्ष बना दीगे है इसके साथ ही मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने उपेंदर कुश्वाह को लेकर भी साफ कहा है कि उपेंदर कुश्वाह पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बने रहेंगे और प्रदेश ने तृत में बदलाव की बात कहीं भी नहीं है यूपी चुनाफ पर कुछ भी बोलने से बच्चते दिखे तेजस्वी अगले सार उतर प्रदेश में वधान सभा चुनाफ का आयोजन होने वाला है वहीं चुनाफ को लेकर अभी से हो रही तैयारियों के बीच बिहार के गई राजनेतिक दलवी सक्रिये है वहीं उतर प्रदेश चुनाफ को लेकर बीते दिन जब मीडिया कर्मियों ने तेजस्वी यादव से सवाल किया इसके साथ ही जोरान उन्होंने लालो प्रसाद यादव को लेकर भी बड़ा बयान दिया है जिसके तहत उन्होंने कहा कि लालो प्रसाद यादव एक नाम नहीं बलकि एक विचारधारा है उनका vote bank है जब नितीश कुमार के साथ थे तब भी सबसे बड़ी पार्टी राज़ित ही थी लालु जी ने जो काम किया है उसका असर अभी तक है हर्षा भोगले ने T20 विशुकप के लिए चुनी अपनी टीब भारत के मशूर क्रिकेट एक्सपर्ट और कमेंटेटर हर्षा भोगले ने आगामी T20 विशुकप के लिए अपनी 15 सदस्य टीम चुनी है हर्षा ने अपने इस टीम में च्छे मुख्य बले बाजो कुछ जगे दी है हर्षा की टीम में कप्तान विराट कोली, रोहित शर्मा, केल राहुल, सुरे कुमार यादफ, श्रिया सहीयर और इशान किशन में से कोई एक और रिवशा पंध शामिल है हर्षा भोगले ने अपने टीम में च्छार और राउंडर रखे हैं जिसमें हार्दिक पांडिया, रविंदर जुडेजा, वशिंग्टन सुंदर और दीपक च्छाहर का नाम शामिल है इसके लावा टीम में स्पिनर के तौर पर वरुन चक्रवरती और येजुवेंदर चेहल्च शामिल है तीज गेंदबाजों में भुविनेश और कुमार और जिस प्रीद बुम्रा भी तैया भारत में मिले COVID-19 के 40,000 से ज्यादा मामले, भारत में करोना के मामलों में उतार चुरहाब जारी है स्वास्तवभा की तरफ से मिली जानकारी के नुसार, आज करोना के मामलों में मामूली बढ़ोतरी दर्च की गई है जारी आकडों को देखे तो बीते 24 गंटे में 41,000 से ज्यादा मामले सामने आए हैं, वहीं 541 लोगों की जान चली गई है शरीवार को आई रिपोर्ट के मताबिक बीते एक दिन में 41,649 ने मामले सामने आए हैं, जबकि 593 लोगों की जान चली गई है वहीं रविवार को 41,831 ने मामले सामने आए हैं, देश में बीते 24 गंटे में 49,258 लोग स्वस्थ होकर घर वापस दोटे हैं वहीं 7,89,412 लोगों का टेस्ट हुआ है इसके साथ ही विग्यानिकों की तरफ से COVID-19 की 30 लहर को लेकर लगातार शेतावनी दी जा रही है रवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही बिहार की बड़ी खबरों से अबडेटे रहने के लिए हमारी योट्यूब चैनल को सब्स्क्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें धन्यवार